Hello friends, this is Dr Vivek Maheshwari and welcome to psychology की आपकी अपनी पाठशाला। यदि आपको ध्यान हो कल का टॉपिक, कल हमने डिस्कस किया था what is psychology. बात शुरू हुई थी सिक्सटींथ सेंचुरी से, जब आत्मा का विज्ञान या आत्मा का अध्ययन मनोविज्ञान था। सेवनटीन सेंचुरी में आया कि मन का अध्ययन मनोविज्ञान है। एटीन्थ सेंचुरी तक मन चलता रहा, मन का अध्ययन मनोविज्ञान बना रहा। लेकिन जैसे ही नाइनटीन्थ सेंचुरी आई तो फिर विलियम जेम्स या विलियम वुंट जैसे जो लोग थे, विद्वान थे, उन्होंने कहा कि नहीं साहब, चेतना का विज्ञान है। अब चेतना के विज्ञान को भी लोगों ने बाद में नकार दिया और फिर बीसवीं शताब्दी आ गई और बीसवीं शताब्दी में कहा कि जो मनोविज्ञान है वो व्यवहार का विज्ञान है या व्यवहार का अध्ययन है। इस तरह की बात हमने कल की थी। व्यवहार दो तरह के, के होते हैं, एक जिसको हम कहते हैं ओवर्ट behaviour और दूसरा जिसको हम कहते हैं कोवर्ट behaviour. ओवर्ट का मतलब जो चीज दिखाई देती है, मैं आपसे बात कर रहा हूं, मेरे चलने का तरीका, मेरे बोलने का तरीका, मेरे कपड़े पहनने का तरीका, या मैं जिस तरह से भी जो बाहर से मैनिफेस्ट हो रहा है वो क्या है, वो ओवर्ट behaviour है। लेकिन दूसरा, क्या मेरी सोच, मेरी फीलिंग, मेरी थॉट प्रोसेस आपको दिखाई दे रही है? तो आप कहेंगे साहब थॉट प्रोसेस दिखाई नहीं दे रही, लेकिन आप सोच तो जरूर रहे हो, तभी तो आप बोल रहे हैं। बिल्कुल सही है। तो वो जो दिखाई नहीं दे रही लेकिन मेरे अंदर है, या आप कहें कि मेरे दिमाग में जो चीजें चल रही हैं वो क्या है, वो मेरा कोवर्ट behaviour है, मतलब कि अप्रत्यक्ष व्यवहार है या अप्रकट व्यवहार है। अगर आज के सिनेरियो में बात की जाए तो जो व्यवहार की जो परिभाषा है ना वो सर्वमान्य है, मतलब कि psychology is the study of behaviour. लेकिन इसके साथ दो तीन चीजें जुड़ गई, क्योंकि कोवर्ट और ओवर्ट behaviour की बात आई तो इन्होंने साइकोलॉजिस्ट ने कहा कि इसको पूरी डेफिनेशन बनाई जाए कि psychology is the study of behaviour, mental process and experiences, कि मनोविज्ञान व्यवहार का, मानसिक प्रक्रियाओं का और अनुभूति का विज्ञान है या उसका अध्ययन है। लेकिन एक प्रश्न आता है कि हमने कहा behaviour, कि behaviour का अध्ययन है मनोविज्ञान। behaviour दो तरीके के होते हैं, एक होता है नॉर्मल behaviour और एक होता है एबनॉर्मल behaviour. तो अब क्या माना जाए कि मनोविज्ञान नॉर्मल behaviour का अध्ययन है या मनोविज्ञान एबनॉर्मल behaviour का अध्ययन है, सामान्य व्यवहार या असामान्य व्यवहार? तो फिर इसका उत्तर यह मिलता है कि मनोविज्ञान जब व्यवहार की बात करता है, व्यवहार का अध्ययन करता है, तो व्यवहार दोनों ही होते हैं, इसलिए नॉर्मल और एबनॉर्मल दोनों ही behaviour का अध्ययन मनोविज्ञान में किया जाता है।
लेकिन एक और प्रश्न है, और प्रश्न यह है कि साहब नॉर्मल और एबनॉर्मल जो behaviour है, या हम मान के चलें कि जो भी behaviour है वो तो दो तरीके के ऑर्गेनिज्म करते हैं, एक मनुष्य भी व्यवहार करता है और दूसरे जानवर भी व्यवहार करते हैं। तो मनोविज्ञान क्या मनुष्य के ही व्यवहार का अध्ययन है या मनोविज्ञान जानवरों के भी व्यवहार का अध्ययन है? तो फिर रिसर्च ये कहती है या psychology के विद्वान ये कहते हैं कि मनोविज्ञान मानव और जानवर, मतलब कि psychology is the study of behaviour of human being as well as animal being, कि मनुष्य के और जानवरों के दोनों के ही सामान्य और असामान्य व्यवहार का अध्ययन मनोविज्ञान है। यहां तक बात हो चुकी। अभी तक हमने ये समझ लिया कि psychology kya hai. तो psychology के एक सिंपल सी डेफिनेशन जो मैंने बताई, psychology is the study of behaviour of human being as well as animal being, या आप कहें psychology is the study of behaviour, mental process and experiences of human being as well as animal being. अब बात आप करते हैं कि मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन करता है, लेकिन मनोविज्ञान के व्यवहार के अध्ययन को करने के लिए क्या गोल है? क्या कोई मनोविज्ञान के लक्ष्य होते हैं? मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन करता क्यों है? तो इस क्यों मनोविज्ञान व्यवहार का अध्ययन करता है, इसके लिए आपको और मुझे समझना पड़ेगा कि psychology के गोल्स क्या हैं। तो psychology के अगर हम गोल्स की बात करें, जो आज का मेन टॉपिक है कि what is the goals of psychology, तो मनोविज्ञान के टोटल चार गोल हैं, चार लक्ष्य हैं। एक हमारा टॉपिक क्या है? गोल्स ऑफ द psychology. तो मनोविज्ञान के चार लक्ष्य हैं, और चार लक्ष्य कौन-कौन से हैं? पहला है डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन ऑफ behaviour, व्यवहार का वर्णन करना सबसे पहला मनोविज्ञान का लक्ष्य है। कि व्यवहार के वर्णन का मतलब क्या है? व्यवहार के वर्णन का मतलब है कि एक प्रश्न का उत्तर खोजा जा रहा है, जिसको हम कहते हैं what is happening, what is happening, क्या हो रहा है। आपसे सबसे पहले कोई व्यक्ति मिलता है कि जिसके बारे में या जिसका अध्ययन आप करना चाहते हैं, आप मान लिया विवेक का अध्ययन करना चाहते हैं, तो विवेक का अध्ययन करने के लिए सबसे पहले मेरे आज मैं जो हूं, अभी मैं जो हूं, पहले मैं जो चीज दिखाई दे रहा हूं उसका आपको वर्णन करना पड़ेगा। मतलब कि जो मेरा व्यवहार है, पहले मेरे व्यवहार का वर्णन करना पड़ेगा। और वर्णन का मतलब कि जो चीज हूं, what is happening, क्या हो रहा है।
इस क्या हो रहा है का जो उत्तर मिलेगा उसका है डिस्क्रिप्शन ऑफ behaviour, वही है आपके व्यवहार का वर्णन। कोई बच्चा अपनी मां के पास आता है और मां उस बच्चे को कहती है कि बेटा मुझे लग रहा है तेरे को कफ एंड कोल्ड है। जब मां ने क्या किया, मां ने उस व्यवहार को देखा, उसको देखा और देखने के बाद उसके सिम्टम्स को देखने के बाद कहा बेटा तुझे कफ एंड कोल्ड दिखाई दे रहा है, जुकाम हो रहा है। ये क्या है? व्यवहार का वर्णन। तो मनोविज्ञान का पहला लक्ष्य है कि किसी भी व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन। आप व्यक्ति का व्यवहार ऑर्गेनाइजेशन में करें, आप व्यक्ति का व्यवहार स्कूल में करें, आप व्यक्ति का व्यवहार सोसाइटी में करें, जब भी व्यवहार का अध्ययन होगा तो कहीं भी व्यवहार के अध्ययन के लिए मनोविज्ञान का पहला लक्ष्य होगा कि डिस्क्रिप्शन ऑफ behaviour, व्यवहार का वर्णन करना। अब वर्णन कर दिया गया तो अब दूसरा गोल आएगा और दूसरा गोल है एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन ऑफ behaviour. कि साहब अब ये तो पता चल गया कि क्या हो रहा है, किसके द्वारा, इस डिस्क्रिप्शन के द्वारा, लेकिन अब ये पता करें कि जो हो रहा है उसके पीछे कारण क्या है। तब इस पर एक क्वेश्चन बनता है, what is, why it is happening, ये क्यों हो रहा है। आपने कहा कि विवेक आप क्या कर रहे हो, मैंने कहा मैं पढ़ा रहा हूं, वर्णन कर रहा हूं, मतलब कि जो मैं ये चीज हो रही है मैं वो कर रहा हूं। अब दूसरा क्वेश्चन आता है वाई इट इज हैपनिंग, ये क्यों पढ़ा रहे हो। अब क्यों पढ़ा रहे हो मतलब उसका एक्सप्लेनेशन कि जो भी व्यवहार हो रहा है। अभी कफ एंड कोल्ड का एग्जांपल मैंने लिया था, मम्मी कहती कि ये कफ एंड कोल्ड क्यों हो गया, तूने मीठे के ऊपर पानी पिया था बच्चे, तूने क्या पसीने में जब तू खेल के आया था उसके ऊपर पानी पी लिया था, या क्या हुआ था, क्यों हुआ, मतलब कि उस व्यवहार के पीछे फोर्स क्या है, उस व्यवहार को करने का कारण क्या है, उस व्यवहार को करने का मोटिवेशन क्या है, उस व्यवहार को करने में क्या रिलेशनशिप है, मतलब कोई ना कोई रीजन तो होगा। ये सीधी सीधी बात है कि ये व्यवहार क्यों हो रहा है, उस क्यों हो रहा है मतलब एक्सप्लेनेशन, यही है व्यवहार की व्याख्या। आप व्यवहार की व्याख्या और व्यवहार का वर्णन मतलब कि डिस्क्रिप्शन ऑफ behaviour और एक्सप्लेनेशन ऑफ behaviour में बस थोड़ा सा अंतर है। एक डिस्क्रिप्शन क्या कह रहा है, भाई साहब जो हो रहा है बस उसी की बात हो रही है, बस क्यों हो रहा है तो आप एक्सप्लेनेशन करिए, मतलब कि आपने व्यवहार को एक्सप्लेन किया है। यह मनोविज्ञान का दूसरा लक्ष्य है। तीसरे लक्ष्य की बात करते हैं। तीसरा लक्ष्य होता है प्रेडिक्शन ऑफ behaviour.
प्रिडिक्शन ऑफ behaviour का मतलब है कि व्यवहार का पूर्व कथन करना, उस व्यवहार के बारे में भविष्यवाणी करना। अब यहां भी एक प्रश्न है, यहां पर प्रश्न क्या था? अगर आप डिस्क्रिप्शन की बात, बात करें तो यहां पर प्रश्न था व्हाट का, क्या हो रहा है। एक्सप्लेनेशन की बात की जाए तो यहां एक प्रश्न का उत्तर मिल रहा है वाई, ये क्यों हो रहा है। और प्रिडिक्शन, अब ये प्रिडिक्शन की बात है तो फिर प्रिडिक्शन में यहां पर एक फिर क्वेश्चन आता है व्हेन, कि what will people do in future, कि भविष्य में लोग क्या करेंगे। आपने किसको देखा? आपने व्यवहार को देखा और उस व्यवहार को देखने के बाद आपने प्रिडिक्ट किया। केवल व्यवहार को वर्तमान में समझने से काम नहीं चलेगा, आपको व्यवहार को समझने के लिए उसके भविष्य के बारे में भी तो देखना है। आप क्या करते हैं, आप स्कूल में पढ़ाते हैं, आप एक टीचर हैं, आपने एक स्कूल में दो बच्चों को देखा, एक बच्चा वो है जो पढ़ता रहता है, कोर्स वर्क करता है, अपना पूरा के पूरा जो भी सिलेबस है वो पूरा करता है, क्लासेस कंप्लीट करता है, होमवर्क जो दिया जाता है वो करता है, और दूसरा बच्चा वो सब पढ़ता नहीं है, क्या करता है, मोबाइल में गेम खेलता रहता है, उसको होमवर्क दिया जाए वो होमवर्क नहीं करता है, वो केवल और केवल घूमता रहता है। अब आप दोनों के बारे में क्या करते हैं, दोनों का व्यवहार का आपने वर्णन किया पहले कि साहब ये दोनों बच्चे ऐसे हैं। दूसरा आपने एक्सप्लेनेशन किया कि साहब ये मोबाइल क्यों देखता रहता है, उसके पीछे कुछ कारण हो सकते हैं, उसको हो सकता है वो जो पढ़ रहा है उसमें इंटरेस्ट ही नहीं है, ये भी तो एक कारण हो सकता है। और दूसरा जो बच्चा पढ़ रहा है उसके पीछे भी एक्सप्लेनेशन वाई का रीजन मिल जाएगा। लेकिन अब एक्स, अब आपने क्या किया, प्रिडिक्शन। अब आपने दोनों के बच्चों के व्यवहार को देखा, आपने उस बच्चे को कहा कि तू पढ़ता है तो अरे तू बहुत बड़ा डॉक्टर बनेगा, क्यों? क्योंकि तू इस तरह से पढ़ रहा है। और दूसरे बच्चे के व्यवहार को आपने देखा जो नहीं पढ़ रहा है, मोबाइल में गेम खेल रहा है, तो आप क्या कहते हैं, अरे ये कुछ नहीं करेगा, इसको तो कुछ कोई पूछेगा नहीं। आप क्या कर रहे हैं, प्रेडिक्शन। तो मनोविज्ञान का एक लक्ष्य क्या है, व्यवहार के बारे में प्रेडिक्शन करना, फ्यूचर फोरकास्टिंग करना कि फ्यूचर में कैसा व्यवहार होगा, कब व्यवहार होगा, इसकी बात आएगी प्रेडिक्शन ऑफ behaviour. चौथा गोल, चौथा गोल जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको हम कहते हैं कंट्रोल ऑफ behaviour. किसको कंट्रोल करना है? व्यवहार को कंट्रोल करना है। यहां भी एक क्वेश्चन बनता है और इसको हम कहते हैं how, how can we change bad habits, how can we change, एक कोई भी behaviour को हम चेंज कर सकते हैं, हाउ कैन वी चेंज, कैसे कर सकते हैं, कैसे करेंगे। अब यहां पर क्या है, कंट्रोल ऑफ behaviour. अब आप कंट्रोल ऑफ behaviour की क्यों जरूरत है? कंट्रोल ऑफ behaviour की इसलिए जरूरत है कि आपको behaviour मॉडिफिकेशन करना है। आप मनोविज्ञान या कोई भी सब्जेक्ट क्यों पढ़ रहे हैं? आपको क्या है कि एक व्यवहार जो है वो गलत है, उस गलत व्यवहार को बंद करना है और नए व्यवहार को आपको सीखना है, तो गलत व्यवहार को कंट्रोल तो करना पड़ेगा ना।
आपने कहा कि साहब मुझे बहुत गुस्सा आता है, मुझे बहुत गुस्सा आता है, बहुत गुस्सा आता है, मुझे बहुत एंग्जाइटी रहती है, मुझे बहुत ज्यादा स्ट्रेस रहता है, तो ठीक है रहता है, लेकिन अब इस स्ट्रेस की कंडीशन को कैसे कंट्रोल करें? कंट्रोल का मतलब कि कैसे मॉडिफाई करें, कैसे मॉडिफाई करके अच्छी स्ट्रेस फ्री कंडीशन को आपके मन में बनाएं। तो फिर क्या होगा, मेडिटेशन करो, योग करो, या कुछ ऐसी चीजें करो जिससे आपका जो टेंशन है, जो आपका स्ट्रेस है, जो आपकी एंग्जाइटी है वो कम हो जाए। तो यहां पर क्या है, कंट्रोल ऑफ behaviour, कि कैसे एक व्यवहार को नियंत्रित किया जाता है और नियंत्रित करने के बाद उसकी जगह नए व्यवहार को बनाया जाता है। तो व्यवहार का अध्ययन करना मनोविज्ञान का लक्ष्य है, लेकिन व्यवहार के अध्ययन के लिए चार चीजें होनी चाहिए कि मनोविज्ञान व्यवहार का वर्णन भी करता है, मतलब कि डिस्क्रिप्शन, मनोविज्ञान व्यवहार को एक्सप्लेनेशन करता है, मतलब कि व्याख्या करता है, मनोविज्ञान व्यवहार के बारे में प्रिडिक्शन करता है, मतलब कि पूर्व कथन करता है, मनोविज्ञान व्यवहार को नियंत्रित करने के बारे में भी बात करता है, मनोविज्ञान व्यवहार के मॉडिफिकेशन के बारे में भी बात करता है। ये चार लक्ष्य हैं मनोविज्ञान के। तो आज हमने चार लक्ष्य मतलब कि गोल्स ऑफ the psychology की बात करी। सिचुएशन कोई भी हो, स्कूल की सिचुएशन हो, कोई भी सिचुएशन हो, उस सारी के सारी सिचुएशन में मनोविज्ञान के केवल यही चार लक्ष्य होंगे। तो आज का टॉपिक फिनिश, कल फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। Thank you.